वाला एक और काम हुआ है आज भारत ने गुलामी के एक निशान गुलामी के एक बोज को अपने सीने से उतार्प दिया है आज से भारतिय नवसेना को एक नया द्वज मिला है अब तक भारतिय नवसेना के द्वज पर गुलामी की पहचान बनी हुई थी लेकिन अब आज से छत्रपति सिवाजी महराज से प्रेरीत नवसेना का नया द्वज समंदर और आस्मान में लहर आएगा कभी रामधारी सी दिनकरजी ने अपनी कविता में लिखा था नवीन सूर्य की नई प्रभा नवीन सूर्य की नवीन प्रभा नमो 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 स्वधंत्र भारत की द्वजा नमो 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 आज इसी द्वजवन्दना के साथ मैं ये नया द्वज नवसेना के जनक छत्रपती वीर सिवाजी महराज को समर्पित करता हूँ मुझे विश्वास है भारतिय की ताकि भावना से ओत्प्रोत ये नया द्वज भारतिय नवसेना के आत्मबल और आत्मसम्मान को नई उर्जा देगा साथ क्यों हमारी सेनाओं में किस तरह बढ़लावा रहा है उसका एक और अहम पक्ष मैं सभी देशवासियों के सामने रखना चाहता विक्रान जब हमारे समुद्री खेत की सुरक्षा के लिए उतरेगा तो उस पर नवसेना की अनेक महिला सैनिक भी तैनात रहेगी समंदर की अथां सक्ति के साथ असीम महिला शक्ति ये नए भारत की बुलन पहचान बन रही है मुझे बताया गया है कि अभी नेवी में करीब छेसो महिला आफिसर्स हैं लेकिन हम इनियन नेवी ने अपनी सभी साखाओं को महिलाओं के लिए खोलने का फैसला किया है जो पामंदिया थी वो अब हट रही है जैसे समर्थ लहरों के लिए कोई दाइरे नहीं होते वैसे ही भारत की बेटियों के लिए भी अब कोई दाइरे या बंदन नहीं है अभी एक दो साल पहले विमेन अफिसर्स ने तारीनी बोर्ट से पूरी पृत्वी की परिक्रमा की थी आने वाले समय में ऐसे पराख्रम के लिए कितनी ही बेटियां आगया आएगी दुनिया को अपनी शक्ती से परिचित करवाएगी नेवी की तरही तीनों ससस्त्र सेनाओं में युद्रक भुमिकाओं में महलाओं को शामिल किया जा रहा है उनके लिए नई जिम्यदारियों के रास्ते खोले जा रहे हैं साथियों आत्म निर्भरता और आज़ादी को एक दूसरे का पूरक कहा जाता है जो देश जितना किसी दूसरे देश पर निर्भर है उतना ही उसके लिए संकट है जो देश जितना आत्म निर्भर है वो उतना ही शसक्त है कोरोना के संकट काल में हम सभी ने आत्मन निर्भर होने की इस ताकत को देखा है समझा है अनुभव किया है इसलिए आज भारत आत्मन निर्भर होने के लिए पूरी शक्ती से काम कर रहा है आज अगर अथा समंदर में भारत की ताकत का उद्गोश करना के लिए आएनेस विक्रान तयार है तो अनन्त आकास में यही गर्जना हमारे तेजस कर रहे है इस बार पंदरा अगस को पूरे देश ने लाल किले से स्वदेशी तोप की हुंकार भी सुनी है आज हादी के 75 साल बार सेनाओं में रिफॉर्म करके भारत अपनी सेनाओं को निरंतर आधुनित बना रहा है आत्म निर्भर बना रहा है हमारी सेनाओं ने ऐसे उपकरोनों की एक लंबी लिज्ट भी बनाई है जिनकी खरीद अब स्वदेशी कंपनियों से ही की जाएगी डिफेंस सेक्टर में रिसर्च और डेवलप्मेंट के लिए पचीश प्रतीशत बजट भी देश की उनिवर्सिटीज और देश की कंपनियों को ही उपलब्द कराने का मिरने लिया कया है तमिलनाडू और उत्तरपदेश में दो बड़े डिफेंस कोरिडोर्स भी विक्सित हो रहे है डिफेंस सेक्टर में आत्मंदिर भरता के लिए उठाए जा रहे हैं इन कदमों से देश में रोजगार के अनेकों नए अउसर पैदा हो रहे है चाथ क्यों एक बार लाल के लिए से मैंने नागरी करतव्य इसकी भी बात कही है इस बार मैं उसको दोहराया भी है बुंद बुंद जल से जैसे विराट समंदर बन जाता है वैसे ही भारत का एक एक नागरी वोकल फॉर लोकल अगर वोकल फॉर लोकल के मंत्र को जीना प्राणम कर देगा तो देश को आत्म निर्भर बनने में अधिक समय नहीं लगेगा जब सभी देश वासी लोकल के लिए वोकल होंगे तो उसकी गुंज सिर्फ भारत में नहीं बलकि पूरी दुनिया में सुनाई देगी और देखते ही देखते दुनिया के जो भी मैनुफेक्चरर होंगे उनको भी मजबूरन भारत में आकर के मैनुफेक्चरिंग के रास्ते पर चलना पड़ेगा ये ताकत एक-एक नागरिक के अपने आप में तजूर्बे में है साथियों आज जिस तेजी से वैश्वीक परिवेश बदल रहा है वैश्वीक परिद्रश्य बदल रहा है उतने विश्व को मल्टी पोलर बना दिया है इसलिए आने वाले समय में बविश की गतिवीद्यां और सक्रियता का केंद्र कहां होगा ये बविश द्रश्टी बहुत जरूरी हो जाती है उदहान के तौर पर पिछले समय में इंडो प्रजिपिक रीजन और इंडियन ओसन में सुरक्षा चिन्ताओं को लंबे समय तक नजर अंदाज किया जाता रहा लेकिन आज ये ख्षेत्र हमारे लिए देश की बड़ी रक्षा प्रात्मिक का है इसलिए हम नवसेना के लिए बजट बढ़ाने से लेकर उसकी छमता बढ़ाने तक हर दिशा में काम कर रहे हैं आज चाहे आप्शोर पेट्रोल विसल्स हो सब्मरीन सो या अएरक्राप करियर्स हो आज भारत की नवसेना की ताकत अभूत पुर्वगती से बढ़ रही है इससे आने वाले समय में हमारी नेवी और मजबूत होगी जादा सुरक्षित, सीलेंस, बहतर मोनिटरिंग और बहतर प्रोटेक्शन से हमारा एक्सपोर्ट, मेरिटाइम ट्रेड और मेरिटाइम प्रोटक्शन भी बढ़ेगा इससे केबल भारत ही नहीं, बलकि दुनिया के दूसरे देशों और विशेश कर हमारे पडोसी मित्र राष्ट्रों के लिए व्यापार और समरुद्धि के नए रास्ते खुलेंगे साथियों, हमारी यहां सास्त्रों में कहा जाता है और बहुत महर्तपून के बात कही जाती है और जिस बात को हमारे लोगों ने समस्कार के रुप में जीया है हमारी यहां सास्त्रों में कहा गया है विद्या विवादाय धनम मदाय शक्ति ही परेशाम परपिडिनाय खलच्य साधो विप्रितम एतत ज्ञानाय दानाय चरक्षणाय अर्था दुस्ट्रकी विद्या दुस्ट्रकी विद्या विवाद करने के लिए धन गमन करने के लिए और शक्ति दुस्करों को प्रताडित करने के लिए होती है लेकिन सज्जन के लिए ये ज्ञान दान और कमजोर की रक्षा का जरिया होता है यही भारत का संस्कार है इसलिए विश्वको शसक्त भारत की ज़्यादा जरूरत है मैंने एक बार पढ़ा था कि एक बार जब डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम से किसे ने पूछा कि आपका व्यक्तित्व तो बड़ा शांति प्रिया है आपको बड़े शांति व्यक्ति लगते हैं तो आपको हथियारों की क्या जरूरत लगती है कलाम साब ने कहा था शक्ति और शांति एक दूसरे के लिए जरूरी है और इसलिए आज भारत बल और बदलाव दोनों को एक साथ लेकर चल रहा है मुझे विश्वास है ससक्त भारत शांत और सुरक्षित विश्व का मार्ग प्रसस्त करेगा इसी भाव के साथ हमारे बाहदूर जवानों को वीर सनानियों को आदर पुर्वग उनका गर्व करते हुए आज के महत्वपुर्ण आउसर को उनकी वीरता को समर्पित करते हुए आप सबका मैं रुदेश से बहुत-बहुत धनवात करता हूँ जय हिंद देवियों और सज्जरों भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की भव्य उपस्थिती में एक बुलंद आवाज में मेरे साथ तीन जय पुकारेंगे आए नस फिक्रावंत की भारत ये मौसेना की भारत माता की प्रवादिन एक प्रवाद प्रवादि प्रवादिन है। लो हर झाल्ज अईनलम्स ए्पूर्ण नियूलन की यह दियूज को झाल वह झालिडरीज से विशनितर फिजिंट गपेश्ट इंस्य विक्रान्थ ख़िए। for the Nishan ceremony where the new naval enzyme will be hoisted on INS Vikrant. A ceremonial guard is positioned there and we shall shortly move to the commentator's desk on board the Vikrant. I would also like to remind our distinguished guests here that once the guard commander orders national salute, the national anthem would be played. Ladies and gentlemen, when the national anthem is played, all of you are requested to rise at your positions. Our guests here this morning would be delighted to know that the live broadcast of this ceremony is being broadcast on Doordarshan, our national television. And not only is the broadcast going all over India but also all across the world over satellite television and the internet. Big thanks to the crew from Doordarshan. The contactors are ready. Okay, on Twitter. Come on. Okay, on Twitter. As we mentioned earlier in the afternoon, in the morning, after the national anthem, we will be having a fly past. In fact, two of them. Due to prevailing weather conditions, we are all seated here. So we may not be able to have a close look at the fly past. But I am quite certain that we are going to feel and hear the fly past. So we are going to have a close look at the fly past. So we will be able to see the national anthem. So we are going to have a close look at the national anthem. We will be able to have a close look at the national anthem. Sound control. Flight deck of INS Vikrant commissioning will be marked by hosting the tricolor on the flat staff at the ski jump and the simultaneous hosting of the naval ensign on the ensign staff at the aft or the rear of the ship. Vikrant vishesh hai, Vikrant vishisht hai. Vikrant is special, Vikrant is superior in the words of honorable prime minister. INS Vikrant symbolizes atmanirbhar bharat. और यह तस्वीरें अब निशान समाहरों की तयारियां कलर से रिमनी जिसको कहा जाता है और अपने आप में यह बेहत महत पूर्ण क्योंकि हर नौसेनिक युद्ध दुपोत पर दो ध्वज होते हैं और अग्रिम भाग में रास्ट धोज एवं पिछले भाग में नौसेना का निशान होता है वो नौसेना का निशान जो आज नए रूप में नए सुरूप में भारतीय रूप में आज नौसेना को मिला है तर अगार्ड़ विलब रूब इव जुव मेर मिन थिलिए अलाग का निश्व ता प्राव टार्व प्लाग थवं पन कि प्रिम डियूर धार्यक में ठूट्व मार्थ लिए का एव्रड़ फस्वी लिए मज़े का रूसेना थाट्व प्लाद अ पंजाब सिंग गुजरात मराथा राविड़ पुपकल वंका इंध्य हिमाचल यमुनागंदा उचल जलतितरंगा तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशिष मागे गाहे तव जय का था जन जन मंगन दायक जय है वालत भाग्य विधाता जय है जय है जय है जय है तो पूरे सम्मान के साथ हमने देखा किस प्रकाश रास्टगान के साथ में यहां पर निशान से रमनी हुई और जो नेवी का ध़ज है वो लहराता नजर आ रहा है इस वक्त आई एनस विकरान पर और ये नया ध़ज है जिसमें आज नया निशान देखने को मिल रहा है और अपने वेशिक काल जिसमें गुलामी की मान सिक्का जलकी दिए उसे आगे बढ़ते हुए आज भार्वेता का नया उतकर शोर देखने को मिला और ये जहाज के सूपर सुपर शुरुआत होती हुई दिखाई पर रही है ट्री चेतक मनुवरी राश्टर भज एवं नेवल एंसाइन का गर्व से पहन करते हुए त्री चेतक हेलिकॉप्टर का पहला हवाई दस्ता जिससा नेटकर कर रहे हैं और चेतक बाइलाइट बाइक कमांडर इशान महापात्रा बिलकुल यह तस्वीरे अपने आप में दिखाती है कि इस प्रकासी है फ्लाइ पास्ट जहां पर तीन चेतक हवाई जाज इसके लावा तीन एडवांस लाइट हेलिकॉप्टर साथी साथ यहां पर सीइंग 42 ब्रेवो हेलिकॉप्टर और इन तमाम की गलगड़ाहट साफ इसको निहारते हुए और यह भारत की इस भवविता को दिखाने है आज दुनिया को बताने मैं सक्षम है कि हम कैसे दुनिया में आगे अग्रणी भूमी का निभाने को तक पर है इस प्राव मिनस्टर वेविंग अधरो ट्री वेंग अज़ ट्री चेतक अध्री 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 इंग एलिकॉप्टर अस विल एस रावो 42 ब्राव टूब लेट बाइक मांडर हर्पीत सिंग बबेजा इस प्लेंग नेवल से प्रॉबस सीकिंग 42 ब्रावो हेलिकॉप्टर कमांडर हर्पीत सिंग बबेजा की नित्रत में ये तमाम फ्लाइपास नज़र आ रहा है और प्रदान मंत्री एक तरीके से हाथ इलाकर अभी बादन करते हुए है गलगलाहट पताती है हमारी बढ़ती हुए रक्षा शम्ताओं की आथ निर्भार होते रक्षा के शेत्र में भारत की और आज का दिन बेहत एतिहासिक अग्सोट यूटी ऑ्यान में इंस्वेकरान आफ बदान आ इल्वेंच यूश्ट एकापब टारी तरीक अरीक यूवरे क्वीश जाटो भा इलेश के लिए ट र 제स्क मिट थाटी चर्वाटे जेट्स इंस अमंग्साइब यूजू एक्रांट अ मैंद अधर इंस हैर इंस बिल्कुल अपने आपने बेहत खास क्यूंकि विक्रांत आइए नस विक्रांत बहुत खास है और अब इक Tरीके से देखा जाए बहुत स्वाधक करते है भारतियों नौसेना पिया विक्रांत डा और रहिये रक्षा मंत्री हमको यहां नजर रहे हैं नौसेना प्रमुक एड्मिरल आर हरी कुमार अब माननिय प्रधान मंत्री जी को आयनिस विक्रांत का एक प्रती रूप प्रस्तुत करेंगे माननिय प्रधान मंत्री अब कमान अधिकारी कैप्टिन विद्यादर हर्के को रजत ताले का हस्तांतरित करेंगे अब मुक्यातिती सभी गड्मानियों के साथ चाया चितरन के लिए स्की जंप की तरफ बढ़ रहे हैं आकाश को अपनी गून से अलंकृत कर रहे अब आ रहे हैं हिंदुस्तान एरोनोटिक्स लिविटेड द्वारा निर्मित डौर नियर विमान जिनका नेतित्व कर रहे हैं कैप्टिन अर्जुन मैनन अब आ रहा है सेन्य सर्वेक्षण में सबसे कुशल अत्या दुनिक पंडूबी प्रतिरूदी उपकरणों से लैस पी आई विमान जिसके चालर्ग है मुंदर कुल्धि मेह फ्रौंबी तरूनियर नौकल और आई नौक्ष लिमित लैद बाइड़ और अर्जुन मैन पी-81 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 पी-8-1 पी-81 on your screens मनुवरीं फिर लोड़ भाप्री होग ड़ा प्मान जालेश से रान और अब बारी है प्रसिक्षन के लिए उप्योग में लाए जाने वाले हौक लड़ा को विमानों की इस दस्ते का नित्र तो कर रहे हैं कमांडर शैलेश सिंग राणा बारी बारी है प्रसिक्ष law झालेश लेए चालेश सिंग में लाई लाग जारी है सिह लाए भ्रसिक्षाउ सरस दिद्हां विर शामारी है और अंत में द्वनी की दुगनी गती से उड़ने में सक्षम आस्मान को चीरते आ रहा है मिक 29 के लड़ाको विमानों का यह दस्ता जिसका नित्त्व कर रहे है कैटन एस एस साम्भियाल गोरफ कपल रुमांच कपल जो आई